हेलो फेंड्स आज मैं आपको गाजर का हलवा बनाना बताऊंगी यह मैंने दो किलो गाजर लिया है इनको अच्छे से मैंने दो कर छील लिया है सारी गाजर को मैंने छील कर कद्दू कस कर लिया है साथ साथ मैंने गाजर को गिशते वे गैस पर दूब चड़ा दिया है और गिशते वे इसमें गाजर को भी डालते रहेंगे इसमें इलाइची के दानों को अच्छे से छोटे नाम दिश्टे में गूट कर उसको हम इसमें मिक्स कर देंगे हम इसमें इलाइची पायोडर भी मिक्स कर सकते हैं जैसा आप उचित समझें हम इसमें गाजर को मिक्स करते जाएंगे और अच्छे से बीच-बीच में चलाते जाएंगे है इável है है तो हम बस दक च्रिया को जैकर सकता है यह मैंने 300 ग्राम चीनी ली है आप अपने स्वाधा नुसार भी डाल सकते हैं इसमें मैं थोड़ी मलाई को भी मिक्स कर दूँगी कर दोड़ी में जब इसका दूद सूप जाएगा उसमें मावा मिक्स कर देंगे इसमें मैंने बदाम और काजो मिक्स करें हैं करेंद तर्मस कर दो नुत कर दो एफ इसमें मावादा नुटक में भी कर दोड़ी में दोड़ी हम इसको सर्व कर देंगे और हम इसको फिर्ज में भी प्रकर दस या बारे दिन तक खा सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें